हमारे देश में पता नहीं क्यों सुपर हीरोज की जो मूवीज हैं उनको एक तरीके से बच्चों की कैटेगरी में रखा गया है कि हाँ यार सुपर हीरो की मूवी है ये तो बच्चा ही पसंद करेगा, अगर एडल्ट है तो भैया उसको तो आप लव वाली मूवी दिखाइए, या फिर जिसके अंदर गाली गलोच हो वो वाली मूवी दिखाइए, या जिसके अंदर सॉफ्ट पोर्न हो वो वाली मूवी दिखाइए, वो एडल्ट को पसंद आएगी। तो ये जो सोच है यार वो बदलने की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि आज की जो वीडियो है, मतलब जिस मूवी की मैं बात करने वाला हूँ उसके अंदर मुझे कुछ कुछ ऐसी ही फीलिंग हुई, या फिर जितनी भी मैं अपनी अपनी क्या मतलब कि जितनी भी ये पुरानी मूवीज मैंने देखी हैं बॉलीवुड की या फिर साउथ की, अपनी इंडिया की जितनी भी मूवीज आई हुई हैं सुपर हीरो से जो रिलेटेड होती है, तो उसके अंदर एक कॉन्सेप्ट जैसा इन्होंने डाल रखा है कि बच्चे ही जो हैं वो सुपर हीरोज की मूवीज को पसंद करेंगे और बाकी तो कोई पसंद करने वाला है ही नहीं। तो खैर इन सब चीजों को साइड में हटाते हुए बात करते हैं आज की इस वीडियो में minnal Murali मूवी के बारे में। तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो ढाई घंटे के आसपास है और सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट इसका यही मुझे लगा है क्योंकि इसकी लेंथ काफी ज्यादा है। अब यही बोलोगे यार तूने वीडियो स्टार्ट की नहीं और आते ही बुराई स्टार्ट कर दी भाई, और अभी स्टार्टिंग से ही तू बुराई करते ही आ रहा है, यार ऐसी बात नहीं है। चलिए आराम से प्यार से बैठ के इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। तो आसमान से एक बिजली गिरती है जोसेफ नाम के एक व्यक्ति के ऊपर। जैसे ही बिजली गिरती है उसके शरीर में कुछ कुछ चीजें अड़बड़ गड़बड़ होने लगती हैं, जिससे उसके पास सुपर नेचुरल पावर्स आ जाती हैं। अब साथ ही साथ इसके अंदर एक और विलन है, उसके अंदर भी सुपर नेचुरल पावर आ जाती है। अब जो जोसेफ है वो अपनी पावर के बारे में जानना शुरू करता है और इसमें इसकी हेल्प करता है इसका भांजा जो आठ या दस साल का होता है। यार एक व्यक्ति जिसकी उम्र तकरीबन तीस के आसपास होगी उसको अपनी पावर्स का सही से यूज नहीं कर पा रहा, उसको नहीं पता पावर्स क्या होती हैं। बच्चा आगे बता रहा है कि देखो बाम्या जी ऐसी ऐसी बात है, ऐसे ऐसे ये इन पावर्स को यूज किया जाता है, आप करके देखिए। ये क्या लॉजिक बनता है, ये सेंस है इस बात का। वरना टेंशन ना लो, मैं इसमें आप लोगों को स्पॉइलर नहीं दे रहा हूं, बस आप लोगों को मतलब उतना ही बता रहा हूं जितना इस मूवी के ट्रेलर में दिखाया गया। थोड़ा बहुत इस एक्स्ट्रा बताऊंगा वो भी कोई स्पॉइलर नहीं होगा, वो इस मूवी से रिलेटेड ही चीजें होंगी। मूवी से रिलेटेड ही स्पॉइलर होता है ना, हाँ नहीं मतलब स्पॉइलर की कैटेगरी में नहीं डाल सकते, वो इंटरेस्ट बढ़ाने के काम आएगा। खैर जोसेफ के पास जैसे पावर आती है तो आपने सुना होगा ना वो बात कि बड़ी पावर के साथ बड़ी जिम्मेदारियां आती हैं। जोसेफ के पास कौन सी जिम्मेदारी आई भाई? लड़की पटाने की, शायद शायद यही। अब एक बात मुझे ये समझ नहीं आती यार, ये कौन सा लॉजिक होता है कि विलन को पहले पावर का पता चल जाएगा सारी की सारी और उसको सबसे ज्यादा पावरफुल स्टार्ट मतलब स्टार्टिंग में दिखाया जाएगा, फिर बाद में हीरो उससे पिटता है और या उसके बाद उसको अपनी पावर का एहसास होता है। या फिर जो मेकर्स हैं जो मूवीज के, उनको लगता है कि यार पहले हीरो को अच्छे से पिटाई हो जाए उसकी, लोगों को यही देखना पसंद है, फिर लोगों को एकदम से हीरो जगता हुआ उसके अंदर कोई बात होगी उसको न याद आएगी, तेरे बाप ने ऐसा बोला था, तेरी माँ ने ऐसा बोला था, तेरी बहन ने ऐसा बोला था, तेरे दोस्त ने ऐसा बोला था, तेरे पड़ोसी ने तेरे को ऐसा बोला था, तब उसके दिमाग में वो चीज चलेगी, फिर उसके अंदर पावर आएगी, फिर वो विलन से लड़ना जाएगा। ये, ये कौन सा लॉजिक होता है यार, ये समझ नहीं आता कि विलन को पहले सारी पावर्स का पता चलेगा लेकिन हीरो को पता नहीं चलेगा, हीरो को बाद में पता चलेगा जब उसकी पिटाई हो चुकी होगी। खैर ये बस मजाक की बातें थी कि अब थोड़ा बहुत इस मूवी के सीरियस होकर अच्छी बातों की बात कर लेते हैं। देखिए मूवी में जो मुझे अच्छा लगा है वो मुझे इसका करेक्टर डेवलपमेंट काफी पसंद आया। मतलब कि इसके अंदर जो विलन है सीबू, उसके ऊपर भी बिजली गिरती है, उसके पास भी पावर आती है, तो उसके भी बैकग्राउंड की स्टोरी हमें दिखाई जाती है कि वो ऐसा क्यों है, क्या उसके साथ चीजें हुई हैं, लोगों ने उसको धिक्कारा है, आ, वो प्यार ढूंढ रहा था लेकिन आज तक उसको प्यार मिला ही नहीं, और एट the and जब मिलता है तो लोग उसके साथ ऐसा कर देते हैं। खैर वो मैं नहीं बता रहा क्या कर देते हैं। तो एक तरीके से हमें विलन का भी पर्सपेक्टिव दिखाकर उसका, उसका भी आ, क्यों ऐसी चीजें वो कर रहा है, उसके दिमागी संतुलन के बारे में वो सारी चीजें हमें दिखाकर उससे भी कनेक्ट किया जाता है, जो काफी अच्छा लगता यहाँ लगता है अंदर आवाज आएगी तो काफी अच्छा लगता है वो चीज देखकर। दूसरा इसके अंदर जैसे हमें जो टाइम पीरियड इसके अंदर दिखाया गया, काफी पुराना टाइम दिखाया गया है, तो वो बहुत अच्छे से हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया है। एक जो इसकी स्टोरी है उसको जब हम देखते हैं तो एक नया ही मतलब एक फ्रेश चीज हमें देखने को मिल रही है। सबसे बढ़िया चीज इसके अंदर मुझे और भी चीज मतलब बहुत सारी अच्छी चीजें हैं, जैसे कि इमोशनल एंगल हमें इसमें देखने को मिलता है कि इमोशंस भी, इमोशंस के ऊपर भी काफी अच्छा वर्क किया गया है, हम इससे मूवी से कनेक्ट हो पाते हैं। और अब यहाँ पर बात करें कि सबसे बढ़िया चीज, फिर से बढ़िया चीज मतलब सारी चीजें अच्छी हैं इसके अंदर, जो इसके अंदर फाइट होती है लास्ट में शिबू और इस व्यक्ति जोसेफ, जोसेफ की, तो यहाँ पर जब लास्ट में फाइट हो रही है, जो बैकग्राउंड में म्यूजिक दिया है ना भाई साहब, बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया लगा है। वीएफएक्स भी काफी अच्छे लगे हैं मुझे इसमें। अब ये तो इतनी होगी अच्छी बात है, कोई छूट तो नहीं रही ना, ना हाँ ये इतनी ही अच्छी बातें थी। अब आते हैं इसके नेगेटिव पॉइंट पे। नेगेटिव पॉइंट में इसका यही, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा कि इसकी लेंथ काफी ज्यादा है, जहां पर बोरियत सी एहसास होने लगती है। बोरियत इसलिए क्योंकि कुछ चीजें इसके अंदर रिपीटेड हो रही हैं, वो हम नहीं देखना चाह रहे हैं, बार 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 चीजें वो हो रही हैं। हम सोचते हैं कि अब यार इससे आगे कहानी तो बढ़ाओ, लेकिन वो कहानी आगे नहीं बढ़ाते हैं। सेकंड चीज जो मुझे यहां पर लगती है वो है इसमें बच्चे को कनेक्शन का दिखाकर, यार सात आठ साल का या आठ दस साल का जो बच्चा है अपने मामे को बता रहा है देखो मामे पावर ऐसी ऐसी यूज की जाती है, अबे यार क्या भांग पी के बना रहे हो यार, थोड़ा बहुत मतलब अडल्ट का भी ध्यान रख लो ना, मतलब सीरियस बना लो ना मूवी को। देखो क्योंकि मैंने बहुत अपनी वीडियोस में कहा है ये जो सुपर हीरोज की मूवीज है इसके अंदर काफी ज्यादा पोटेंशियल है, इसको सही से यूज करें तो एक बहुत ज्यादा एक ऑडियंस है भारत के अंदर। बाहर की जो मूवीज आती हैं हम उनको बड़े ही चाव से देख रहे होते हैं क्योंकि उसके अंदर वीएफएक्स बहुत अच्छे हैं, उसके अंदर काम बहुत बढ़िया किया गया है। हमारे देश में वो चीजें कब होने स्टार्ट होंगी, कब उस चीज का ये एक तरीके से कि सुपर हीरोज की मूवी है तो बच्चे उसको एज ए कार्टून के तरीके से देखेंगे क्योंकि super hero is equal to cartoon माना जाता है। तो ये सो, सोच है उसको बदलने की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि इस मूवी के अंदर पोटेंशियल था, ये चीजें ना होती तो काफी अच्छा होता। खैर ये छोटी मोटी चीजें थी जो मुझे इसमें नेगेटिव में मुझे रखनी थी। आ, काफ़ी मूवी अच्छी है, जैसे मैंने कहा पसंद आई है मूवी का इंटरेस्ट बना है मुझे कि भी पावर आ रही है, स्टार्टिंग का जो एक चाव सा होता है ना उसको देखने का, तो वो काफ़ी अच्छा मुझे लगा यहाँ पर, एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा मेरा। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा सेवन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने ये मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। वन टाइम से मतलब ये कहूँ कि यार वन टाइम कंसीडर नहीं, काफी अच्छी मूवी है, आप डेफिनेटली इस मूवी को देखिए। हाँ, कुछ चीजें जो हैं इसके अंदर आप लोगों को माननी पड़ेंगी कि भाई जब बिजली गिर रही है वो पावर कैसे आ रही है, तो हाँ थोड़ा बहुत मान लेना क्या जाता है यार। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।